इस आपने बहुत सारे लोग के पास और यूट्यूबर्स के पास देखा होगा speedometer, जो कि राइट साइड में यहाँ होता है ऐसे। ज़रूरी नहीं है इसके लिए अमीर बनना और यूट्यूबर होना, इसको आप भी यूज़ कर सकते हैं बड़े आराम से। तो चलो मैं आपको बताता हूँ कैसे speedometer एनेबल करते हैं। तो चलिए बिना कोई देरी के शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको डेस्कटॉप पे आना है। डेस्कटॉप पे आने के बाद डिस्क्रिप्शन में मैंने दो लिंक दे रखी है, तो आपको फर्स्ट वाली लिंक पे क्लिक करना है। तो फर्स्ट वाली लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने ये वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी। Menu PC single player trainer mod है ये। तो आपको सबसे पहले ये वाला इंस्टॉल कर लेना है। तो डाउनलोड पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया तो ऐसा इंटरफेस आएगा। नीचे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, download latest release, download latest nightly. तो आपको यहाँ पर रिलीज पर क्लिक करना है, लेटेस्ट रिलीज। तो आपको लेटेस्ट रिलीज वाली फाइल डाउनलोड करनी है। तो जैसे ही आप क्लिक करोगे आपकी फाइल बस दो ही सेकंड के अंदर डाउनलोड हो जाएगी। तो आप जैसे ही दूसरे लिंक पे क्लिक करोगे, अब आपको क्या करना है, दूसरे लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही दूसरे लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने ऐसी वेबसाइट ओपन हो जाएगी ScriptHookV की। तो आप जैसे ही स्क्रॉल करोगे आपके सामने ये डाउनलोड वाला ऑप्शन होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपकी फाइल डाउनलोड हो चुकी है। तो भाई ये भी दो सेकंड के अंदर डाउनलोड हो जाती है, बहुत ही कम टाइम के अंदर ये प्रोसेस होता है। तो आपको अपने डाउनलोड्स में जाना है। डाउनलोड्स में जाने के बाद आपके सामने दो भी फाइल्स होगी, तो ये दो फाइल्स को भी हमें एक्सट्रैक्ट करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं यहाँ पर ये वाली फाइल को एक्सट्रैक्ट करूँगा MenyooMod की। तो आप देख सकते हैं एक्सट्रैक्ट ऑल करना है। तो एक्सट्रैक्ट ऑल आप जैसे ही करोगे तो यहाँ पर आपकी फाइल जो है एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेन्यू एसपी के यहाँ पर फाइल एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। आपको अभी ScriptHookV की भी फाइल एक्सट्रैक्ट करनी है। तो दोनों भी फाइल्स मैंने यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर ली। तो अभी एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, इसको कॉपी कर लेना है। तो ये जो तीन फाइल्स है इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको अपने गेम के ओपन फाइल लोकेशन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं gta 5 ये अपना है, तो आप इसको राइट क्लिक करेंगे आपके सामने ओपन फाइल लोकेशन आ जाएगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे वो तीन फाइल्स यहाँ पर पेस्ट करनी है। तो पहले से मैंने डाल रखी थी, तो मैं आप सभी लोग के सामने रिप्लेस कर रहा हूँ और आपको मैं speedometer चला के भी बताऊंगा। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ScriptHookV की तो डाल दी और अभी यहाँ पर मॉड की भी मैं डाल दूंगा। तो इसको भी मैं कॉपी करूँगा और सेम प्रोसेस हमें फिर से वही करना है। यहाँ पर गेम ओपन फाइल लोकेशन पर क्लिक करना है गेम की और यहाँ पर सारी फाइल्स डाल दी तो ये भी मैं रिप्लेस कर चुका हूँ। तो यहाँ पर हमने फाइल वगैरह डाल दी। और गाइस इसके बाद आपको कुछ नहीं, अपने डेस्कटॉप पे आना है। डेस्कटॉप पे आने के बाद ये सब कुछ क्लोज कर दो, अपना गेम खोलो और बाकी जो काम है वो गेम के अंदर है। तो चलो सीधा गेम के अंदर मिलते हैं। तो गाइस अपनी गेम यहाँ पर ओपन हो चुकी है। तो अभी हम क्या करेंगे, अपनी सुपर कार के पास जाएंगे। तो अपनी सुपर कार जो है वो बाहर रखी हुई है। तो गाइस गाड़ी तो बहुत ही प्यारी है और मैं आप सभी लोग को गाड़ी में बैठने के बाद बताऊंगा कि speedometer कैसे एनेबल करते हैं। तो बाकी आप तो काम ने पहले ही पूरा कर दिया, तो अभी ये काम बस पूरा कर लो। गाड़ी में आपको बैठना है और अपने कीबोर्ड पर F8 दो बार प्रेस करना है। तो आपके सामने MenyooMod का मेनू ओपन हो जाएगा। तो मेनू ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर व्हीकल ऑप्शंस पे क्लिक करना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यह है व्हीकल ऑप्शंस। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर speedometer का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है नीचे। तो speedometer यहाँ पर आपने क्लिक कर दिया तो क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा आ जाएगा। तो आपके सामने ये आने के बाद आपको जो अपना speedometer वो ऑफ है, इसको ऑन कर लेना। तो ये अभी डिजिटल पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अपना speedometer शो हो रहा है। तो अभी गाड़ी ऑफ है तो अभी जीरो स्पीड है। और यहाँ पर आप इसको माइल पर आवर और किलोमीटर पर आवर पर भी सेट कर सकते हो। तो आपको जैसा समझ आया अपने हिसाब से सेट कर लेना। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं एनालॉग जो मीटर है वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिलता है speedometer. तो ये बहुत ही अच्छा लगता है ये मीटर देखने के लिए। लेकिन गाइस जीटीए के हिसाब से अपना डिजिटल मीटर ही अच्छा है। तो अभी हम इसको डिजिटल कर लेते हैं। तो डिजिटल बहुत ही प्यारा लग रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये अच्छा लगता है क्योंकि वो गेम के अंदर आ जाता है और इतना बड़ा दिख रहा है, तो वो छोटे बच्चों में गेम कैसा लग रहा है। लेकिन डिजिटल है मतलब एनालॉग है, वो बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये भी अच्छा है। तो भाई मैंने आज की वीडियो में आप सभी लोग को बता दिया कि speedometer कैसे एनेबल करते हैं। तो आगे भी आपको कुछ ऐसा चाहिए तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपकी प्रॉब्लम क्या है, आपको क्या चाहिए, किस पे वीडियो चाहिए, तो मुझे बताना ज़रूर। तो गाइज़ ऐसी हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और घंटे को दबा लो भाई, इतना अच्छा कंटेंट आपके लिए लाने वाला हूँ मैं आगे। तो और अपने दोस्त लोग को इसकी ज़रूरत होगी तो उन लोग को भी शेयर ज़रूर करना। तो चलो मिलते हैं इसके अगली वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए the clash on fire.